स्वागत है आप सभी का अपने चैनल टी टेन स्टडी पर। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्रकाश के परावर्तन के पार्ट सिक्स के बारे में, जिसमें हम लोग मिल डिस्कस करेंगे अवतल दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब। ठीक है, इससे पहले मैंने पार्ट फाइव में गोलीय दर्पण से बनने वाले जो किरण आरेख होते हैं उसके बारे में कुछ रूल्स बताया था, तो पहले आप उसको देख लीजिए ताकि इस वीडियो में जितने भी पॉइंट्स हैं सबको समझने में परेशानी ना होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम लोग ये जान लें कि अवतल दर्पण से वस्तु को कहाँ पर रखेंगे और उसका प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा और उसका नेचर क्या होगा। तो सबसे पहले जानना ज़रूरी है कि हम लोग अवतल दर्पण में वस्तु को कहाँ कहाँ रख सकते हैं। ठीक है, आपको पता होगा आपका जो ये वाला पॉइंट्स है इसको हम लोग बोलते हैं pole, यहाँ पर वाले पॉइंट को फोकस और यहाँ पर वाले पॉइंट को क्या बोलते हैं, वक्रता केंद्र। इसको आगे बढ़ाएं तो ये आपका अनंत आता है। तो देखिए, सबसे पहला तीन सिचुएशन तो बना कि एक अनंत पर वस्तु आएगा, एक वक्रता केंद्र पर आएगा और एक कहाँ आएगा, फोकस पर आएगा। तो तीन सिचुएशंस बना। और सिचुएशन क्या बनता है, ध्रुव और फोकस के बीच में यहाँ पर वस्तु रखाएगा। दूसरा क्या होगा कि वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में यहाँ पर वस्तु आएगा। और तीसरा अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में वस्तु कहाँ, यहाँ आएगा। तो टोटल आप लोगों के सामने छः सिचुएशन यानी कि छः जगहों पर हम लोग वस्तु को रखेंगे और देखेंगे कि उसका प्रतिबिंब कहाँ कहाँ बनेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है, देखिए, जब वस्तु ध्रुव और फोकस के बीच स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा। ठीक है, क्वेश्चन इस तरीके से पूछता है कि जब वस्तु ध्रुव और फोकस के बीच स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा। तो याद रखिएगा, उसका प्रतिबिंब बनता है दर्पण के पीछे, आभासी, सीधा और बड़ा। देखिए यहाँ पर फिगर आप लोगों के सामने है, मैंने बताया भी था। चलिए इसको हम जूम करके बताते हैं आपको। देखिए, ये एक अवतल दर्पण है। मैंने क्या कहा, ये फोकस हो गया, ये ध्रुव हो गया, इसके बीच में ये वस्तु है। तो इसका जो वहाँ पर वस्तु ऐसे खड़ा है तो इससे लाइट इमिट हुआ एक ऐसे प्रधान अक्ष के समानांतर, और हमने बताया था प्रधान अक्ष के समानांतर जाने वाली किरण दर्पण से परावर्तन कहाँ, परावर्तन के बाद कहाँ से गुजरेगी, तो आपका फोकस से। ये चीज़ मैंने बता रखा था। और एक किरण वक्रता केंद्र से। तो देखिए ये इधर बढ़ता जा रहा है, कहीं भी ये मिलने को नहीं लग रहा है। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, काल्पनिक रूप से पीछे की ओर बढ़ाते हैं और यहाँ पर मिलाते हैं। तो काल्पनिक रूप से पीछे बढ़ाने पर यह वस्तु कहाँ पर मिला, यहाँ पर मिला। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये दर्पण के कहाँ बन रहा है, पीछे बन रहा है। वस्तु ऊपर था प्रधान अक्ष के, तो यहाँ पर प्रतिबिंब भी प्रधान अक्ष के ऊपर बना, यानी कि वस्तु सीधा बना। ठीक है, और देखिए काल्पनिक रूप से मैंने इसको पीछे किया था तब वस्तु का प्रतिबिंब यहाँ बना। ठीक है, तो यहाँ पर वस्तु का जो प्रतिबिंब बनेगा वह कैसा बनेगा, काल्पनिक बनेगा।
तो उम्मीद करते हैं कि यह पॉइंट आपको समझ में आ गया। दूसरा पॉइंट है, जब वस्तु फोकस पर स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? अनंत पर बनेगा। देखिए, जब वस्तु फोकस पर स्थित होती है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? अनंत पर बनेगा। अब कहिएगा कैसे? तो देखिए, मान लीजिए ये आपका दर्पण है, ठीक है, ये आपका pole, ये आपका फोकस। अगर फोकस पर वस्तु स्थित है तो प्रधान अक्ष के समानांतर है तो कहाँ से गुजरेगी? फोकस से ही गुजरेगी। और मान लीजिए कि ये वक्रता केंद्र है तो यहाँ से ऐसे जाएगी लाइट रेज, तो वक्रता केंद्र पर जो भी प्रकाश की किरण आपतित होती है वह दर्पण पर क्या होता है? लंब होता है, तो ये परपेंडिकुलर ये वापस पुनः लौट आएगा। तो देखिए ये जो लाइट रेज है दोनों एक दूसरे के पैरेलल जा रहा है, तो कहाँ मिलेगा? कहीं ना कहीं अनंत पर ही मिलेगा। तो इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? अनंत पर बनेगा। ठीक है, नेचर कैसा होगा? तो प्रधान अक्ष के नीचे बन रहा है, इसका मतलब है कि उल्टा बनेगा, और अनंत पर बन रहा है तो देखिए यहाँ पर वस्तु इतना ही छोटा है और अनंत पर बनेगा तो न जाने कितना बड़ा बनेगा, तो ये बहुत बड़ा बनेगा। चलिए नंबर थर्ड देखते हैं। कह रहा है कि जब वस्तु फोकस और वक्रता केंद्र के बीच स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब वक्रता केंद्र और अनंत के बीच वास्तविक और उल्टा तथा बड़ा बनेगा। चलिए देख लेते हैं। मान लीजिए कि ये दर्पण है, ठीक है, यह pole है आपका। कह रहा है क्या कि वक्रता केंद्र के बीच हो, किसके? फोकस और वक्रता केंद्र के बीच। मान लीजिए फोकस और वक्रता केंद्र, इसके बीच में वस्तु यहाँ पर हो, प्रधान अक्ष के समानांतर जाएगा तो कहाँ से गुजरेगा? फोकस से गुजरेगा। ठीक है, ओके, कहाँ से गुजरेगा? फोकस से होकर के गुजरेगा। और दूसरा मैंने क्या कहा, ये मान लीजिए वक्रता केंद्र है तो कुछ इस तरीके से, और ये ऐसे आएगा, तो कहाँ पर मिला? यहाँ पर बना, यानी कि कहाँ? ये अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में बना। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पर कहा गया है कि जब वस्तु फोकस और वक्रता केंद्र के बीच स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? वक्रता केंद्र और अनंत के बीच। कैसा बनेगा? प्रधान अक्ष के नीचे है, मतलब उल्टा। वास्तविक कटान से बना तो वास्तविक, और चूंकि वस्तु इतना बड़ा था और प्रतिबिंब इतना बड़ा बना तो वस्तु से बड़ा बनेगा। चलिए चौथा सिचुएशन पर हम लोग देख लेते हैं। अब देखिए क्या क्या कहा गया है, जब वस्तु वक्रता केंद्र पर हो तो उसका प्रतिबिंब वक्रता केंद्र पर वास्तविक उल्टा और वस्तु के बराबर बनेगा। कैसे बनेगा, चलिए हम लोग देखते हैं। मान लीजिए ये आपका एक दर्पण है, ठीक है, ये वक्रता केंद्र, ये फोकस। वक्रता केंद्र पर वस्तु है और प्रधान अक्ष के समानांतर जाएगी तो परावर्तन के बाद कहाँ, फोकस से गुजरेगी। ओके, और देखिए एक लाइट रेज तो प्रधान अक्ष के समानांतर गया और एक को हमको कहाँ से, फोकस से गुजरना पड़ेगा, तो ये कुछ इस तरीके से आएगा।
ओके, समझ में आ गया होगा। अब देखिए ये दोनों का वास्तविक कटान कहाँ हुआ, यहाँ पर, यानी कि प्रतिबिंब यहाँ पर बना। कहाँ बना, वक्रता केंद्र पर ही बन गया। अब देखिए जितना वस्तु बड़ा है उतना ही आपका इसका प्रतिबिंब भी बड़ा है। ठीक है, तो वही चीज़ कहा गया है कि वस्तु जब वक्रता केंद्र पर हो तो उसका प्रतिबिंब वक्रता केंद्र पर ही बनेगा, वास्तविक बनेगा, उल्टा और वस्तु के बराबर बनेगा। तो ये भी पॉइंट आपको डिस्कस हो गया होगा, इसका इमेज आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। चलिए फिफ्थ सिचुएशन क्या होता है कि जब वस्तु वक्रता केंद्र तथा अनंत के बीच स्थित हो। कहाँ स्थित हो? जब वस्तु वक्रता केंद्र तथा अनंत के बीच स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच वास्तविक उल्टा और छोटा बनेगा। देखिए इस सब का हम लोग एक ट्रिक डिस्कस कर लेंगे ताकि आपको याद करने में कोई परेशानी ना हो। ठीक है, एक बार ट्रिक देखिएगा आपको सारा पॉइंट याद हो जाएगा कि वस्तु कहाँ पर है और प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा। चलिए क्या कहा, जब वस्तु वक्रता केंद्र तथा अनंत के बीच हो तो यह वक्रता केंद्र, यह अनंत, इसके बीच यहाँ पर वस्तु है तो यहाँ से लाइट रेज जाएगा, ऐसे आएगा। ओके, अब एक लाइट रेज कहाँ से, वक्रता केंद्र से जाएगा। समझ में आ रहा होगा। तो देखिए इसका प्रतिबिंब कहाँ बना, यहाँ पर बना। ठीक है, तो कैसा बना प्रतिबिंब, वस्तु से छोटा। देखिए वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बन रहा है। ठीक है, और कैसा बन रहा है, उल्टा बन रहा है, प्रधान अक्ष के नीचे बन रहा है, मतलब उल्टा बन रहा है। ठीक है, तो सारा नेचर आप लोगों को यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा कि जब वस्तु वक्रता केंद्र तथा अनंत के बीच स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच बनेगा। ठीक है, वास्तविक उल्टा और छोटा बनेगा। ये भी पॉइंट समझ में आ गया होगा। छठवां हम लोग देख लेते हैं। छठवां है कि जब वस्तु अनंत पर स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, फोकस पर, वास्तविक उल्टा और बहुत छोटा। देखिए अनंत से जो भी प्रकाश की किरण आती है वह एक दूसरे के पैरेलल होती है, तो पैरेलल आ रही है। ठीक है, और रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ मिल रहा है, देखिए फोकस पर मिल रहा है, तो इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, फोकस पर बनेगा। ठीक है, तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा। चलिए अब देख लेते हैं कि क्या लिखा हुआ है, जब वस्तु ध्रुव पर स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब ध्रुव पर ही बनेगा, आभासी सीधा और बराबर बनेगा। हालांकि ये एग्जाम में बहुत कम पूछा जाता है, लेकिन ये भी पॉइंट याद रखिएगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं ट्रिक का। ठीक है, कि ट्रिक क्या है, हम किस ट्रिक के माध्यम से इसको आसानी से याद रख सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर बनाया है एक मिरर। क्या बनाया है, एक मिरर बनाया है। ठीक है, और यहाँ पर मैंने न्यूमेरिक किया है। क्या क्या है, न्यूमेरिक किया है। चलिए मैं इसको अलग टाइप से बताता हूँ। देखिए मान लीजिए कि मैं यहाँ पर एक मिरर बनाता हूँ। ओके, समझने के लिए, याद रखने के लिए, ये आपका फोकस, ठीक है, ये आपका वक्रता केंद्र। ठीक है, अब वस्तु को किन किन स्थिति पर हम लोग रख सकते हैं, और ये मान लीजिए आपका अनंत वाला सेक्शन है। तो देखिए एक तो अनंत पर कहाँ रख सकते हैं, एक तो वस्तु को हम कहाँ रख सकते हैं, अनंत पर रख सकते हैं, दूसरा यहाँ रख सकते हैं। देखिए हम सबका स्थिति आपको बता दे रहे हैं।
तो कितने सिचुएशन निकल कर के आए, कितना निकल कर के आ गया, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। तो देखिए छठा वाला जो प्रतिबिंब होगा वो दर्पण के पीछे बनेगा, ये याद रखिएगा। अब यहाँ से चलते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये ये हो गया आपका वस्तु की स्थिति और ये हो गया आपका प्रतिबिंब की स्थिति। जब वस्तु एक पर होगा यानी अनंत पर होगा तो उसका प्रतिबिंब भी कहाँ बनेगा, एक पर ही बनेगा, यानी फोकस पर, याद रखिएगा। देखिए अनंत और वक्रता केंद्र के बीच का जो है वह कहाँ है, साइन दो, तो इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, दो पर, यानी कि यहाँ पर बनेगा, यानी कि वक्रता केंद्र और फोकस के बीच बनेगा। जब वस्तु वक्रता केंद्र पर हो, यानी वस्तु वक्रता केंद्र पर कितना है, तीन है, है ना, क्या साइन है इसका, तीन है, तो तीन कहाँ आ रहा है, वक्रता केंद्र पर ही आ रहा है, तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, वक्रता केंद्र पर ही बनेगा। जब वस्तु वक्रता केंद्र और फोकस के बीच स्थित हो, कहाँ स्थित हो, वक्रता केंद्र और फोकस के बीच, कहाँ, यहाँ, तो देखिए यहाँ पर का साइन क्या है, चार है, तो चार कहाँ बन रहा है, यहाँ बन रहा है, यानी कि ये वाले स्थान पर, तो ये कहाँ है, अनंत और वक्रता केंद्र के बीच है। अब देखिए पांचवा वाला यहाँ है, यानी फोकस पर, तो इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, तो देखिए पाँच यहाँ है, कहाँ है, अनंत पर है, तो जो फोकस पर है उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, अनंत पर, और जो छः है उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, दर्पण के पीछे बनेगा। तो ये ट्रिक आप लोग याद रख सकते हैं। और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा आप लोगों को कि इसका यदि आप पीडीएफ लेना चाहते हैं, ठीक है, तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आपको पूरा नोट्स का पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए अवतल दर्पण से रिलेटेड एक और पॉइंट पूछा जाता है इसके यूजेज से लेकर के। इस बार भी एग्जाम में इसका प्रयोग से लेकर के क्वेश्चन पूछा था, तो याद रखिएगा अवतल दर्पण का प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, तो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया है। हजामत में किया जाता है, टॉर्च में किया जाता है, वाहनों के हेडलाइट में किया जाता है, सर्च लाइट और रोगियों का जो नाक, कान और गले की जो जांच की जाती है उसमें भी अवतल दर्पण का यूज किया जाता है। तो इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा।